आज सुबह सुबह बहुत तेज़ तूफान आया, करीब सुबह नौ बजे। ठंडी हवाएँ चलीं, ओले गिरे, पानी भी गिरा और अचानक टेम्परेचर बहुत ही डाउन हो गया और बहुत ही तेज़ ठंडी हवाएँ चल रही हैं। और ऐसे समय में अगर आपके पास में बर्ड सेटअप है तो उसका टेम्परेचर मेंटेन करना, वो भी तब जब सेटअप के अंदर छोटे छोटे बच्चे हों और ब्रीडिंग सीज़न चल रहा हो, बड़ा ही चैलेंज हो जाता है। तो आइए बात करते हैं आज कि हम अपने बर्ड्स के सेटअप को, बर्ड्स की ऐवेरी को या, या हम अपनी कॉलोनी जिसको बोलते हैं बर्ड्स की, उसमें हम टेम्परेचर को कैसे मेंटेन रख सकते हैं। तब जब टेम्परेचर सिक्स डिग्री सेवन डिग्री के आसपास हो। अभी आपको लग रहा होगा कि ये सुबह के छः सात बजे का वीडियो होगा, लेकिन दोपहर के डेढ़ बजे हैं। जी हाँ, दोपहर के डेढ़ बजे हैं और आप देखिए ऐसा लग रहा है चारों तरफ कोहरा और बहुत तेज़ हवाएँ भी चल रही हैं। तो हमें कॉलोनी का जो टेम्परेचर मेंटेन करना एक बड़ा ही चैलेंज हो जाता है। और अगर धोखे से बर्ड्स को अगर ये ठंडी हवाएँ अगर लग जाएं तो उनका बच पाना बड़ा मुश्किल होता है और बहुत ही जल्दी बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन में आ जाते हैं और या तो लूज़ मोशन हो जाता है या कि उन्हें सर्दी जुकाम हो जाता है और बर्ड्स जो हैं वो बीमार हो जाते हैं। और ख़ास तौर से अगर बर्ड्स ब्रीडिंग के टाइम में बीमार होता है तो किसी के चार बच्चे, किसी के छः बच्चे होते हैं, फिर वो उन्हें फीड कराना ही बंद कर देते हैं और बहुत ही टेंशन क्रिएट हो जाता है ऐवेरी के अंदर। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बाहर ही एक पॉलीथिन से मैंने कवर करके पहले से ही रखा हुआ था और ये अच्छा किया था कि अभी चार पाँच दिन पहले ही मैंने ये ये पॉलीथिन, आपको लव बर्ड की कॉलोनी दिख रही होगी पीछे, ये पॉलीथिन के अंदर आप देख रहे हैं ये बल्ब लगा हुआ है टेम्परेचर मेंटेन के लिए और कुछ लव बर्ड्स भी दिख रहे होंगे। तो ये लव बर्ड्स का सेटअप है यहाँ पर। तो यहाँ पर तो मैंने पहले ही पॉलीथिन लगा कर रखी हुई थी, लेकिन अभी तीन चार दिन पहले मैंने ये बाहर के एरिया में भी पॉलीथिन लगा के रखी थी कि जब तेज़ हवाएं चलें तो वो ऐवेरी की दीवारों में ना टकराएं, बल्कि उसके पहले ही वो रुक जाए हवा और अंदर ना जाए। और ये कॉलोनी का मेन डोर है, लेफ़्ट राइट सभी तरफ से मैंने बंद करके रखा है। ये डोर है और एक्चुअली ये ऐवेरी के बाहर का गार्डन एरिया है। इसे मैं गर्मी के मौसम में एकदम खुला रखता हूँ और यहाँ पर काफ़ी सारे पेड़ पौधे लगा करके रखता हूँ। अभी तो मैंने बाहर निकाल दिए हैं। और ऊपर भी देखिए मैंने प्लास्टिक की सीट डाल करके रखी हुई है और ख़ास ध्यान रखा हुआ है कि कहीं से भी ठंडी हवा इसके अंदर ना आए, क्योंकि अगर ऐवेरी को पूरा पैक कर देंगे तो फिर सफोकेशन की प्रॉब्लम आती है, ह्यूमिडिटी मेंटेन कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैंने क्या किया है कि ऐवेरी को पहले बाहर से एक लेयर सुरक्षा दी है और ये इतना एरिया मैंने हवा के आने जाने के लिए, वेंटिलेशन के लिए खोल के रखा हुआ है। तो हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हम सेटअप में टेम्परेचर मेंटेन कैसे रख सकते हैं। और आइए लेके चलता हूँ सेटअप के अंदर। और ये देखिए यहाँ पर कुछ मेरे लव बर्ड्स रखे हुए हैं, करीब ये पाँच सात पेयर लव बर्ड्स हैं इसमें, और एक बल्ब लगा कर रखा हुआ है सौ वाट का।
और ये काफ़ी टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है यहाँ पर और ये एकदम हेल्दी हैं, खुश हैं। और बाहर ऐवेरी के बाहर जो टेम्परेचर है अभी करंट में वो सेवन डिग्री का है। जी हाँ, सात डिग्री टेम्परेचर है, बहुत ही ठिठुरने वाली ठंड है। यहाँ पर देखिए ये मैंने 200 वाट का बल्ब लगा करके रखा हुआ है। ये नीचे विंटर बैठा हुआ है, ये रैबिट, इसका नाम विंटर है। यहाँ पर इस केज में मेरा एक ब्रीडिंग पेयर है लव बर्ड्स का, फिशर का, शायद बॉक्स के अंदर होंगे। ये देखिए बाहर आ गया, ये दोनों बाहर आ गए और ये भी एकदम देखिए एक्टिव हैं। ऊपर कुछ कॉकटेल रखे हुए हैं, तीन कॉकटेल यहाँ पर हैं और ये देखिए ये भी एकदम ठीक ठाक हैं और अंदर टेम्परेचर बिल्कुल ठीक है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट ईयर मुझे थोड़ी सी गलती हुई थी कि मैंने ऐवेरी को बाहर से पूरा पैक तो कर दिया था, लेकिन फिर भी छोटे-छोटे जो सुराख थे, छेद थे, उनसे हवा अंदर आती थी और बल्ब लगाने के बाद में भी टेम्परेचर मेंटेन नहीं होता था। लेकिन इस बार मैंने ऐवेरी को तीन जगह से बंद करके रखा हुआ है, दो लेयर पॉलीथिन लगाई है, इसकी दोनों के बीच में मैं पर्दे भी डाल के रखता हूँ। और ये फिंच की ऐवेरी है और फिंच की ऐवेरी के ठीक ऊपर एक सौ बाट का बल्ब लगा करके रखा हुआ है, जो कि लवबर्ड की कॉलोनी को भी गर्म रखता है और फिंच की ऐवेरी को भी गर्म करके रखता है। और साथ में ये बजरीगर जो हैं, यहाँ पर मैंने ये 200 वाट का बल्ब लगा करके रखा हुआ है, जो कॉकटेल के, के केज को भी टेम्परेचर को मेंटेन करता है और इनके टेम्परेचर को भी मेंटेन करता है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है अगर हम सही तरीके से अगर प्लान करें तो। अब देखिए मौसम का कोई भरोसा नहीं होता है। वैसे हमारे यहाँ दिसंबर में जो है बहुत तेज़ ठंड पड़ती है और कभी कभार पानी भी गिरता है, लगभग गिरता ही गिरता है। करीब पंद्रह दिसंबर से लेके दस जनवरी के बीच में एक दो बार बहुत तेज़ बारिश हो ही जाती है और टेम्परेचर बहुत डाउन हो जाता है। रात में टेम्परेचर तो तीन डिग्री और चार डिग्री चला गया था अभी परसों, लेकिन फिर भी बर्ड्स को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। रीज़न यही है कि मैंने इसको इतना प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। देखिए ये पानी, देखिए पानी गिर रहा है, मतलब अभी भी बाहर बारिश हो रही है, बहुत तेज़ ठंडी हवाएं चल रही हैं। और इस तरीके से ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पर्दा भी लगा करके रखा हुआ है, इसके ठीक पीछे लव बर्ड्स की कॉलोनी है। अभी मैं ऑफिस गया हुआ था और उसी समय मौसम अचानक ख़राब हुआ। ये लंच टाइम दोपहर में मैं घर आया और ख़ास तौर से इसीलिए आया था कि आकर के एक बार देख भी लूँगा कि टेम्परेचर के क्या हाल हैं कॉलोनी के अंदर, क्योंकि अगर बर्ड्स को एक बार बहुत तेज़ ठंड लग गई और फिर अगर वो बीमार हो गया तो बड़ा ही मुश्किल हो जाता है मेंटेन कर पाना सेटअप को। तो पहले से ही तैयारी करके अगर रखें तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मौसम का तो कोई भरोसा होता नहीं, वो कभी भी गड़बड़ हो सकता है, कभी भी टेम्परेचर अप डाउन हो जाता है। और ये देखिए ये एक मैंने पर्दा भी डाल करके रखा हुआ है, ये अभी मैंने ऐवेरी बंद की तो ये बता रहा हूँ। तो इस तरीके से टेम्प हवा जो है ठंडी हवा नहीं आनी चाहिए। अगर एक पहली चीज़ तो पॉलीथिन से हवा रुक जाएगी, दूसरी बात है अगर अंदर आई तो पर्दे में रुक जाएगी और फिर अंदर भी पॉलीथिन लगाई हुई है तब बल्ब भी बहुत अच्छे से काम करता है। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में।